हाल ही में सिक्किम में आए हिमस्खलन यानी Avalanche की वजह से लगभग सात टूरिस्ट की जान चली गई है और लगभग 350 से ज़्यादा लोगों को रेस्क्यू करके बचाया भी गया है। और आप समझिए, न केवल सिक्किम में बल्कि ये पूरा का पूरा हिमालय रीजन ही हिमस्खलन यानी Avalanche के जोन में आता है। और जब हम इससे प्रभावित होने वाले प्रमुख राज्यों की बात करें तो उसमें आपको जम्मू कश्मीर देखने को मिल जाएगा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, फिर यहाँ आप देखें तो सिक्किम है ही, अरुणाचल प्रदेश, ये पूरे नॉर्थ ईस्ट ही आ जाएंगे, जैसे असम हो गया, नागालैंड है, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय। तो आज के इस वीडियो में हम लोग डिटेल में जानेंगे कि आखिरकार हिमस्खलन यानी Avalanche होता क्या है, हिमस्खलन क्यों आते हैं और हिमस्खलन से लोगों की जान क्यों चली जाती है और इससे बचने के लिए लोगों को क्या उपाय करने चाहिए। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि Avalanche होता क्या है। तो आप समझिए, an avalanche is a rapid flow of snow down a slope. मतलब जब कभी जो ये पूरी बर्फ़ है पहाड़ के सहारे नीचे बहुत तेज़ी से आने लगे तो उसी को हम बोलते हैं Avalanche. इसको हिंदी में हम बोल सकते हैं हिमस्खलन। और आप समझिए, हिमस्खलन से दुनिया भर में लगभग हर साल डेढ़ सौ से ज़्यादा लोगों की मौत हो जाती है और ज़्यादा संभावना तब रहती है जब पिछले 24 घंटे में 12 इंच से ज़्यादा बर्फबारी यानी स्नोफॉल हो जाए। और आप समझिए, हिमस्खलन महज 5 सेकंड में ही 130 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार पकड़ लेता है और जो इसकी अधिकतम रफ्तार 300 किलोमीटर प्रति घंटे भी हो सकती है। तो जब इतनी तेज़ी से Avalanche होगा तो लोग जो भी यहाँ पास होंगे उनके बचने की संभावना बहुत ही कम हो जाती है। अब हम समझते हैं कि आखिरकार किस वजह से Avalanche होते हैं। तो इसके बहुत से कारण हैं, तो सभी कारणों को हम समझने का प्रयास करेंगे। तो कुछ कारण होते हैं प्राकृतिक और कुछ हैं ह्यूमन मेड। तो प्राकृतिक कारणों की यदि हम बात करें तो सबसे पहला कारण है भारी हिमपात। मतलब जैसे अभी मैंने बताया कि यदि पिछले 24 घंटे में 12 इंच से ज़्यादा रेनफॉल हो जाए तो चांसेस बन जाते हैं कि वहाँ पास एवलेंचेस आ जाएंगे। दूसरा कारण है जंगलों की कटाई। पेड़ों की कटाई हो जाती है तो जो ज़मीन है यानी सॉइल इरोजन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और सॉइल इरोजन होने के कारण ही कई बार जो उसके ऊपर बर्फ़ ढकी हुई है वो नीचे खिसक जाती है और हिमस्खलन आ जाते हैं। तीसरा है खड़ी ढलान। माउंटेन्स की जितनी ज़्यादा स्टीप स्लोप होगी, मतलब एक होता है इस तरीके से जेंटल स्लोप, फिर होता है मॉडरेट स्लोप और फिर होता है स्टीप। स्टीप मतलब बिल्कुल खड़ा, यदि खड़ा ढाल है तो हिमस्खलन के चांसेस उतने ही ज़्यादा रहेंगे। फिर जो नेक्स्ट कारण है वो है भूकंप यानी अर्थक्वेक। जब अर्थक्वेक आते हैं तो सीधी सी बात है कुछ एरिया हिल जाता है तो उसकी वजह से भी हिमस्खलन आ जाते हैं। फिर तूफान हो गया। फिर नेक्स्ट है चट्टानों का गिरना। तो सीधी सी बात है, जब चट्टान गिरेगी तो उसके ऊपर जो भी स्नो होगी वो भी गिरेगी और एवलेंचेस आ जाएंगी। इसके अलावा जो एक और बहुत बड़ा कारण है वो है गर्मी की वजह से बर्फ़ का पिघलना। बर्फ़ पिघलेगी तो सीधी सी बात है वो बर्फ़ पिघलने के बाद नीचे की तरफ आएगी और उसी को हम हिमस्खलन कहते हैं। इसके अलावा कुछ ह्यूमन फैक्टर्स भी हैं जो Avalanche के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। तो उनमें आप बात करें तो बहुत सी स्पोर्ट्स एक्टिविटीज जैसे स्कीइंग हो गया, स्नो स्कूटर्स का एंजॉय करना, या फिर जो माउंटेनियर्स हैं, पर्वतारोही हैं, वो भी कहीं ना कहीं, लेकिन ये बहुत ही माइनर फैक्टर्स हैं जो हिमस्खलन के कारण बनते हैं। जो मेन कारण है वो आप यहाँ पास देख सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि आखिरकार लोगों की किस वजह से हिमस्खलन में जान चली जाती है। तो आप समझिए जो इंसान का शरीर है उसकी जो डेंसिटी है वो हिमस्खलन के मलबे से लगभग तीन गुना ज़्यादा होती है। आप समझिए तीन गुना ज़्यादा डेंस जब रहेगा तो बहुत जल्दी ही उस बर्फ़ के नीचे डूबना शुरू हो जाएगा और जब वो डूबेगा तो उसके बाद होती क्या है, जो ऊपर की बर्फ़ है वो कंक्रीट की तरह जम जाती है और जब बर्फ़ कंक्रीट की तरह जम जाएगी तो होगा क्या, उसको सांस लेने में तकलीफ होगी और पर्याप्त मात्रा में उस व्यक्ति को ऑक्सीजन न मिल पाने के कारण से उसका दम घुटने लगेगा और उसकी मौत हो जाएगी। तो आप समझिए हिमस्खलन में ज़्यादातर लोगों जो मौत की वजह होती है वो होती है पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन न मिल पाना, ना कि ठंड। अब हम बात करते हैं कि आखिरकार क्या हिमस्खलन की भविष्यवाणी की जा सकती है। तो अभी ऐसा कोई भी अनुमान नहीं लगाया जा सकता जिससे हम हिमस्खलन की भविष्यवाणी कर सकें कि हिमस्खलन कब आएगा और कहाँ होगा। लेकिन फिर भी कुछ ऐसे इंडिकेटर्स हैं जिनकी मदद से हम कुछ अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो उससे आप समझिए बर्फ़ का ढेर जितना ज़्यादा बढ़ा होगा, जितनी ज़्यादा रेनफॉल या स्नोफॉल हो जाएगी, उतने ज़्यादा चांसेस बन जाएंगे हिमस्खलन के। फिर दूसरा टेम्परेचर, टेम्परेचर बढ़ेगा तो हिमस्खलन के चांसेस बढ़ जाते हैं। फिर हवा की कंडीशन, मतलब ज़्यादा तूफान आएंगे तब भी चांसेस बन जाएंगे हिमस्खलन के। तो यही इंडिकेटर्स जिनकी मदद से हम कह सकते हैं कि हिमस्खलन आ सकता है, लेकिन एग्जैक्ट पता लगा पाना कि कब और कहाँ हिमस्खलन होगा ये अभी भी बड़ा मुश्किल बड़ा काम है। और दुनिया के कई देश एवलेंचेस से बचने के लिए कुछ खास तैयारियां करते हैं। तो उसमें आप देखिए जो कनाडा और स्विट्जरलैंड है उन्होंने स्पेशल मिलिट्री तैनात की है एवलेंचेस से लोगों को बचाने के लिए। साथ ही साथ बहुत ही मजबूत ढांचे तैयार किए जाते हैं। तो आप यहाँ पास देख सकते हैं यहाँ पास स्नो फेंसिंग की गई है ताकि हिमस्खलन का जो इम्पैक्ट है उसको काफ़ी हद तक कम किया जा सके। अब हम बात करते हैं कि यदि वास्तव में हम कभी हिमस्खलन में फंस जाएं तो हमें क्या करना चाहिए। तो अभी मैंने बताया कि बेसिकली हिमस्खलन में जब कोई भी व्यक्ति नीचे दब जाता है तो उसको सांस लेने में तकलीफ होती है और सांस लेने की कमी कारण ही उसकी जान चली जाती है। तो सबसे पहले प्रयास तो यही किया जाना चाहिए कि जो भी उसके ऊपर बर्फ़ है उसको उसको हटाने का प्रयास करना चाहिए और एक तरीके से उससे बाहर निकलने का प्रयास करना चाहिए और सांस लेने के लिए कुछ जगह बनाने की हमेशा प्रयास करना चाहिए, तभी हमारी जान बच सकती है।